तो हेलो फ्रेंड्स, आइए इस वीडियो में बात कर लेते हैं Patel Engineering की। इस स्टॉक में आज फिर अपर सर्कल लग गया है पाँच परसेंट की तेज़ी के साथ ये स्टॉक 39.20 के लेवल पर चला गया है। तो आजकल बहुत ही ब्यूलिश मोमेंटम इस स्टॉक में चल रहे हैं। ये जो कंपनी कंस्ट्रक्शन सेक्टर की कंपनी है और छोटे-छोटे प्रोजेक्ट्स पे काम करती है। तो आइए इसके फंडामेंटल एंड वैल्यूएशंस का डाटा देख लेते हैं। एंड तक जरूर हमारे वीडियो के साथ बने रहे। नए आए हो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो सबसे पहले आइए इसकी फाइनेंशियल रिपोर्ट देख लेते हैं। यहाँ पे देखो इसकी लास्ट वन ईयर की परफॉर्मेंस अवेलेबल है। पहले रेवेन्यू का डाटा देखो तो मार्च 22 से लेके सितंबर 22 तक कंपनी का जो रेवेन्यू था गिर रहा था, लेकिन उसके बाद देखो कंपनी ने कितनी शानदार रिकवरी की है। सितंबर 22, दिसंबर 22 और मार्च 23 कंपनी का रेवेन्यू बढ़ता ही दिखाई दे रहा है। बहुत ही शानदार रिकवरी है। प्रॉफिट देखो तो प्रॉफिट में भी बहुत ही शानदार रिकवरी है। सितंबर 22, दिसंबर 22 और मार्च 23 कंपनी का रेवेन्यू भी बढ़ रहा है और प्रॉफिट में भी ग्रोथ हो रही है। मतलब प्रॉफिट देखो तो कंपनी का मार्च 23 में 84.81 करोड़ आया है। तो कंपनी की जो फाइनेंशियल रिपोर्ट है बहुत ही पॉजिटिव है, बहुत ही बढ़िया है। ऊपर से टोटल एसेट्स देख लो वो भी बढ़ते ही दिखाई दे रहे हैं फॉर the last one year. तो कंपनी के फंडामेंटल बैलेंस शीट भी स्ट्रॉन्ग है। यदि वैल्यूएशन देखें तो पीई मल्टीपल जरूर अब इसकी थोड़ी हायर एंड पे चली गई है। इसकी पीई रेशो 13 के अराउंड है, जबकि इंडस्ट्री की पीई रेशो 08.30 की है। हाँ, प्राइस टू बुक रेशो जरूर सही है, एक से कम है, 0.95 की है। तो वैल्यूएशंस भी डिसेंट ही दिख रही हैं क्योंकि इसका आर ओ ई परसेंटेज 6.96 के अराउंड चल रहा है। तो आइए इसका टेक्निकल चार्ट जो है वो स्टडी कर लेते हैं। तो लास्ट वन ईयर से इस स्टॉक में बहुत ही ब्यूलिश रिवर्सल ही देखने को मिल रही है। तो छोटी छोटी करेक्शंस के बाद अब ये स्टॉक रैली कर रहा है क्योंकि इस स्टॉक का जो बॉटम फॉर्मेशन हुआ था दैट वाज अराउंड 13। तो 13 के अराउंड बॉटम बनाने के बाद इस स्टॉक में कंटिन्यूसली रिवर्सल हो रही है। कुछ टाइम की एक कंसोलिडेशन होती है, फिर रैली होती है, फिर कंसोलिडेशन, फिर रैली। तो मतलब ओवरऑल ट्रेंड बहुत ही ब्यूलिश, बहुत ही बढ़िया देखने को मिल रहा है। अब इसका जो सपोर्ट जोन है वो आप ज़रूर नोट कर सकते हो। इसका जो अब नियर टर्म का सपोर्ट है वो 28 से लेके 29 के बीच में निकल कर आ रहा है। यहाँ से इस स्टॉक में एक ब्यूलिश रिवर्सल शुरू हुई थी, लेकिन अब इस स्टॉक का जो है एक रेजिस्टेंस लेवल भी है। उसके बाद ये स्टॉक जो है कुछ कंसोलिडेट भी किया है और इसने अपना सपोर्ट लेवल ज़रूर इंक्रीज़ कर लिया है। तो शॉर्ट टर्म में अब इस स्टॉक में थोड़ी प्रॉफिट बुकिंग भी आ सकती है, तो उससे आपको फियर में या पैनिक में आने की ज़रूरत नहीं है। कंपनी के जो लॉन्ग टर्म के fundamentals हैं वो इंटैक्ट हैं, वो बढ़िया हैं।
तो यहाँ पे देखो इसका जो पहला रेजिस्टेंस लेवल था दैट वाज 38, तो 38 के रेजिस्टेंस लेवल को इस स्टॉक ने अब जो है वो क्रॉस कर लिया है, जबकि इसका जो सपोर्ट है नियर टर्म का वो 35 के राउंड निकल कर आ रहा है। जो लोअर टर्म का हम आपको सपोर्ट पहले बता चुके हैं 38 के राउंड। तो इसके दो सपोर्ट जोन है, तो आप नोट कर सकते हो। इसका जो पहला सपोर्ट जोन है 35 के राउंड है, यदि ये लेवल टूटा तो इससे नीचे इसका जो सपोर्ट जोन है वो 28 के राउंड है। और अब नियर टर्म का जो रेजिस्टेंस लेवल है वो भी हम आपको बता चुके हैं। नियर टर्म में ये स्टॉक कुछ रेजिस्टेंस भी फेस कर रहा है, लेकिन आज जैसे ब्यूलिश रिवर्सल हुआ है, यदि आज ये जो स्टॉक है ये 38 से ऊपर क्लोजिंग देता है, क्योंकि अब इसकी जो प्राइस है अपने पहले वाले रेजिस्टेंस लेवल को क्रॉस कर गई है, तो 38.40 के राउंड इसका एक रेजिस्टेंस लेवल था, लेकिन आज इस स्टॉक ने इस लेवल के ऊपर ब्रेकआउट दे दिया है। तो ये एक बहुत ही अच्छी इंडिकेशन है, एक नया ब्रेकआउट इस स्टॉक में चालू हो गया है। तो ये स्टॉक यदि अपने रेजिस्टेंस लेवल को क्रॉस करके ऊपर सस्टेन रहता है, 38 का जो रेजिस्टेंस लेवल है उसके ऊपर सस्टेन देता है, आज क्लोजिंग दे देता है, तो इस स्टॉक में फिर 45 तक के टारगेट भी आपको आने वाले टाइम में जो है वो देखने को मिल सकते हैं। इसलिए जो हमने आपको लेवल्स बताए हैं उन पे ज़रूर फोकस करें और अपना स्टॉप लॉस लगाना मत भूलें। शॉर्ट टर्म में 32 के राउंड आप अपना स्टॉप लॉस लगा के और 45 तक के टारगेट भी चेंज कर सकते हो, लेकिन जैसे जैसे इस स्टॉक की प्राइस बढ़ेगी वैसे वैसे आपको जो है अपना स्टॉप लॉस भी चेंज करते रहना है, चेंज करते रहना है, इंक्रीज़ करते रहना है, क्योंकि कंपनी अच्छी है, इसकी ऑर्डर बुक बहुत ही स्ट्रॉन्ग है। और ये जो स्टॉक है ये विजय केडिया के Portfolio में भी है, एक अच्छी कंपनी है। और इसके जो सीएमडी है तो वो भी यही कह रहे हैं, उनकी जो लेटेस्ट न्यूज़ आई है, the stock price is the reflection of our growth, मतलब जो कंपनी की स्टॉक में तेज़ी आ रही है वो कंपनी की जो फाइनेंशियल ग्रोथ है, कंपनी की जो बिजनेस ग्रोथ है वो रिप्रेजेंट कर रही है। तो इसलिए आने वाले टाइम में और भी बढ़िया ट्रेंड्स इस स्टॉक में रह सकते हैं, क्योंकि कंपनी का बिजनेस मॉडल बहुत ही बढ़िया है। Hydro power, irrigation, roads, building, dams, tunnels, तो कंपनी डिफरेंट टाइप के प्रोजेक्ट्स इस डायरेक्शन में रन करती है, छोटे छोटे जो इंफ्रा प्रोजेक्ट्स हैं वहाँ पे काम करती है। तो इसलिए आपको जो है इस स्टॉक पे ज़रूर फोकस रखना चाहिए और ये स्टॉक आने वाले टाइम में और भी बढ़िया मोमेंटम जो है पेश करता दिखाई दे सकता है। तो इसको थोड़ा लॉन्ग टर्म के लिए यदि आप होल्ड करोगे तो आपको अच्छे रिटर्न्स मिल सकते हैं। दोस्तों जो सीएमडी है उनका क्या कहना है ये आप देख सकते हो। The company has achieved a turnover of 4200 crore, marking a significant increase of 24% compare to the previous year. तो कंपनी की टर्नओवर में बहुत ही अच्छी ग्रोथ देखने को मिली है। अबिटा में भी 14 से लेकर 15% तक ग्रोथ देखने को मिली है। नेट प्रॉफिट में 55% की ग्रोथ है।
In the financial year 23, the remarkable financial performance demonstrates the company's strong position in the infrastructure sector. तो कंपनी डिफरेंट टाइप के जो छोटे छोटे प्रोजेक्ट्स हैं वहाँ पे जो है एक्सपर्टाइज जो है होल्ड करती है। तो इसलिए इस स्टॉक को थोड़ा आप धीरे धीरे करके अकमुलेट करते रहें और लॉन्ग टर्म के लिए बने रहें। ये स्टॉक आपको 50 प्लस तक भी जाता दिखाई दे सकता है within next one year. So thanks again, मिलेंगे नई वीडियो के साथ। अभी तक यदि आप हमारे चैनल के साथ नहीं जुड़े हो तो हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर करके जाएं।